नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चेनल ग्यान कामना पर दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको राजिस्थान प्री डिलेड प्रीक्षाथ 2021 यानि BSTC 2021 का ओनलाइन फोरम कैसे बरा जाता इस्टेप बाइस्टेप जानकारी देने वाला हूँ अगर आप ये फोरम भरना चाते हैं तो वीडियो के साथ हो आप बने रहें तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो वीडियो में आगे बरने से पहले एक जानकारी आपको देना चाहूँगा कि देखिए फोरम भरने की जो लास देट है यानि BSTC 2021 की फोरम भरने की जो लास देट है वो है 10 जुलाइद 2021 यानि आप 10 जुलाइद 2021 तक फोरम भर सकते हो और 12 जुलाइद 2021 तक अपनी से वो जमा कर सकते हो और फोरम को फाइनली संबिठ हो कर सकते हो और फोरम भरने के लिए जो फीस हो है 400 रुपए सामने सुलक अगर आप सेंसक्र्ट के साथ भी फोरम भरना चाहते हो तो इसकी जो सुलक रहेगी वो 4500 रुपए रहेगी चलिए फोरम कैसे बरते हैं दोस्तो तो फोरुम भरने के लिए सबसे पहले आपको प्रीडियल दी प्रीकशाब 2021 की जो ओफीशिल वेबसाइट है उस पे आपको विजिट करना है डारेक्ली आपको गूगल पे जाके सर्च करना प्रीडियल ये जब आप सर्च करोगे तो यहां पे देखे साइट आ जाएगी प् प्रीडिया आपकी सुधाय के लिए ताकि आपको किसी परकार की कोई प्रेसानी नहीं है यहां से आपको रिजिस्टेशन करना है या फिर ओफीशिल वेबसाइट पर विजिट करके यहां पे आपको लेट्ट साइड में दो अप्शन मिल जाएगे सबसे पहले आपको registration करना पड़ेगा जब registration successfully हो जाता है उसके बाद आपको login करके फोरम हो अपलाई करना पड़ेगा चलिए सबसे पहले आपको registration हो करते हैं registration के लिए registration new candidate वाले option पे click करते हैं जैसे ही click करेंगे तो एक नया page है registration का open हो जाएगा सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे अपना नाम है, पिता का नाम है, माता का नाम है, अपने mobile नंबर है, email address है, DOB है, इसके लाव यह जो capture आपको यहाँ पे डालनी है, और धान अगना जब भी आप registration करो, तो अपने नाम की जो spelling है, पिता और माता की नाम की spelling है, वही आप को डालनी है, जो की आपकी 10 की मारक सिट में, यदि एक बार registration कर ले तो और गलती रह जाती है, तो उसमें आप edit नहीं कर पाऊगे, फोरम में अपनी basic information डालने के बाद, दोस्तों आपको यहाँ संबिट पे क्लिक करना है, और जैसे आप संबिट पे क्लिक करोगे, तो आपको यहाँ पे confirm कर देना है, तो आपको ध्यान लगना है कि यहाँ पे आपकी जो mobile number है, आपका जो नाम है, पिता का नाम है, एक बार चेक कर लीजिएगा, यदि सही है तो आप confirm हो कर दीजिएगा, जैसे आप confirm कर दोगे, तो आपको यहाँ OK पे क्लिक करोगे, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपनी application ID number डालना है, और password आपको यहाँ पे डालना है, अप्लिकेसन ID और जो password हो आपके mobile number पर message के दुआरा आ गई है, वो आप डाल लीजिएगा, login हो कर लीजिएगा, तो चलिए मैं login कर लेता हूँ, इसके बाद दोस्तों सबसे पहले आपको पासवर्ड डालना जो कि आपके mobile number पर आया है, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नया जो password हो डाल देना, और धान अगना जब भी आप पासवर्ड डालो तो याद वाला password डालना जो कि आपको हमेशा याद रहे, और password में small letter है, capital letter है, digit है, और special जो character है, वो आप जरूर रीज किजिएगा, तो चलिए मैंने यहाँ पर password है, वो डाल दिया है, submit पर किलिक करते हैं, और जैसे आप submit पर किलिक करोगे तो आपको दुवारा एक बार login करना पड़ेगा, और दुवारा लोगिन करने के लिए देखिए, आपको main website पर यहाँ पर login to fill application forum है, इस पर आपक होने के बाद दोस्तों इस तरह से आपको forum का जो interface है, वो दिखाए देगा, और यहाँ पर देखिए, सबसे पहले उपर आपको 4-5 step है, वो complete करनी है, आप दे सकते हैं, सबसे पहले आपको basic detail बरनी है, फिर अपनी photo signature आपको upload करने है, address detail आपको डालनी है, education detail आपको डालनी ह जहां पर आप यह exam देना चाहते हैं, तो आपकी आवसेक्ता के नुसार कोई वी एक district है, वो select कर लीजेगा, जो आपकी नजदिक पड़ता है, उसके बाद दूसरा district आपको यहाँ पर select है, वो select कर लेता हूँ, आप अपने आवसेक्ता के नुसार है, वो select कर लीजेगा, इ इसके बाद दोस्तों, यहाँ पर आपका जो gender है, वो gender आपको यहाँ से select है, जो भी आपका gender है, male या female उसको select कर लीजेगा, इसके बाद यहाँ पर आपकी विवायक इस्तती है, वो आपको बतानी है, कि आप married हो या unmarried हो, तो आप यहाँ पर अपने आवसेक्ता के नुसा select हो कर लीजेगा, तो चलिए, मैं यहाँ जिला हो select कर लेता हूँ, इसके बाद आपको अपने जाती की जो category हो select करनी है, journal है, SC है, ST है, OBC कर लीजेगा, इसके बाद अगर आप minority group से हैं, तो yes कर दीजेगा, वरना आप no हो कर दीजेगा, यदि आपके disability है, तो आप yes कर दीज आपको भरनी है, फिर आपको यहाँ पर save and next का option आपको मिल जाता है, इस पर आपको यहाँ पर click कर देना है, तो आपकी पहले जो step हो complete हो जाती है, basic details, save successfully, इसके बाद दोस्तों, दूसरी जो step है, यहाँ पर आ जाती है, और दूसरी step के अंदर आपको अपनी photo upload करनी है, अप आप एक pop-up आजाएगा, और यहाँ से आपकी photo select कर लेनी है, तो अचलिए मने photo है, यहाँ पर select कर ली है, अब देखिए हमारी जो photo वो सही तरह की fit नहीं वैठी है, और photo fit बठाने के लिए दोस्तों देखिए यहाँ पर आपको यह आगे पीसे कर लेना, तो आपकी photo हो आपकी photo हो अपलोड हो जाती है, उसके बाद आपके जो signature है, इसके लिए आपको यहाँ पर click कर देना है, उसी हिसाब से आपको कर लेना, अपने signature को upload करने के लिए browse पे आपको यहाँ पर click कर देना है, signature upload करने के बाद यहाँ पर अपने signature की settings है कर लिजेगा, crop कर लिजेगा और confirm हो कर लिजिएगा इसके बाद अपने अंगोठे का जो निशाना आपको यहाँ पे upload करना है चलिए मैं इस पे click करके अंगोठे का निशाना वो upload हो कर लेता है चलिए इसको अपने आउस्टेगता है कि निशार छोटा बड़ा हो कर लिजिएगा और मैं यहाँ पे crop कर दे तो देखिए यहाँ पर हमने photo signature और thumb है वो सारे upload कर दिए इसके बाद दोस्तों इस step को आपको save कर देना यहाँ पे save and next पे click कर देना तो हमारी यह जो step है वो success पुली save हो जाएगे और ध्यान रखना जब भी आप photo signature और thumb upload करो तो इसकी size का wishes ध्यान रखना और जो thumb की size है वो state select कर लेना है state का जो district है वो select कर लेना जिस district से आप संबंद रखते हो उसके बाद यहाँ से अपने जो पंचाई सिमिति है वो select कर लेनी है फिर आपको यहाँ पर जो gram पंचाई है वो select कर लेनी है इसके बाद यहाँ पर अपने गाउं का नाम ही यह आपका जो पूरा पता ह और इसके बाद यहाँ पे अपना जो डाग घर है या पोस्ट होपी से वो सेलेक्ट हो कर लेना है इसके बाद दोस्तों मान लीजिए आपका यहाँ पर देखिए हमने फिल हाल यहाँ पर जो इस्थाई पता वो फिल किया है रही है और अगली स्टेप के अंदर यहां पर अपन एजूकेशन डिटेलर वो फिल करेंगे और सबसे पहले दोस्तों यहां पर आपको अपना जो इंस्टूट है उसका सेलेक्शन करना है यदि आप अलब भाशाई सहंस्तान में परवेश लेना चाहते हैं DLD के लिए तो अगर आप दोनों एक साथ करना चाहते हैं यानि जर्नल बेस्टी से भी करना चाहते हैं तब आपको दोनों इस्तिति में यहां पर भी आपको यहां पर भी आपको यह करना है चलिए मेरे केस में मैं यहां पर आपको नो करके दिखा रहा हूं चलिए इसके बाद यहां पर तोटल यहां पर amount आ जाएगा इसके बाद दोस्तों यहां पर आपकी education जो qualification आपको यहां पर फिल करना ही यहां से आपको select हो कर लेना इस तरह से अप देखें यहां पर दो तिन ओप्सन यहां पर आ रहे हैं पहला जो option आ रहा है senior secondary फिलाल यह दि आप appear है अग्जाम आपने न करना तो चलिए मैं senior secondary को यहां पर select करता हूं इसके बाद दोस्तों सबसे पहले आपको यहां पर अपने secondary डिटेल बरने उपाद देगी detail आपको बरने यहां नि 10th class की detail आपको इस column के अंदर आपको यहां पर बरनी और सबसे पहले आपको यहां पर अपना जो board है उसको select कर कर लीजेगा इसके बाद आगे यहां से आप अपने year है वो select कर लीजेगा कि 10th class आपने कौन से साल में pass किये इसके बाद यहां पे अपना जो roll number हूँ आपको डालना है maximum mark आपको यहां पर डालना है और कितने number आपने असिल किये हूँ आपको यहां पर डालने जो number आप यह यहां पर डालोगी तो टोटल जो परसिंटेज है आपको यहां पर दिखाए देगा इसके बाद यहां पर देखिए अगले कोलम में आपको सीनियर सेकेंडरी या ट्वल्थ कलास की डिटेल आपको यहां पर फिल करने हैं अगर आप पर ट्वल्थ पास आउट के लिए फोरम बढ़ेंगे तो लेकिन मैं यहां 12 पास के लिए अप़लाई कर रहा हूँ इसलिए में यहां पर सेंटरी पास को सेलेक्ट कर रहा हूं यहां पर बो बॉर्ड वो भी सेव हो जाएगी तो आप यहां पे इसक्रीन पर देश सकते हो सेव सक्सेस्पूली ओके आपको यहां पर किलिक करना है ओके पर किलिक करने बाद देखे दोस्तों हमारी लास्ट स्टेप आ जाती है हमारा जो फोरम प्रिवी है वो दिखाई देगा अगर इसमें कहीं दिक्कत आ रही है कोई गलती रह गही है तो यहां पर देखे नीचे आपको उप्शन मिल जाएगा एडिट फोरम और जिस स्टेप के अंदर जो गलती है एरर है उसे आप अपडेट कर दीजेगा और बाद में save and next, save and next करते हुए फोरम को finally submit कर दीजेगा माल लिजे हमारी ये सारी डिटेल एकदम सही है किसी परकार का कोई correction नहीं है तब आपको finally यहां पे verify and save draft पे आपको यहां पे click कर देना है अब जैसे ही आप यहां verify पे click करोगे तो आपका यह जो फोरम है वो submit हो जाएगा ओके पे आपको यहां पे click कर देना है अब जैसे ही आप okay पे click करोगे तो दोस्तों यहां पे देखिए आपको payment करना पड़ेगा और payment है आप online किसी भी मादम से यहां पे कर सकते हैं बहुत सारे payment के option आपको यहां पे मिल जाते हैं अब यहां पे देखिए जो amount आपको pay करना है वो amount आपको यहां पे दिखाए देगा और amount pay करने के लिए यहां से आपको payment method है वो select करना है यानि आप किसके दौरा payment करना चाहते है net banking, credit card या फिर UPI के दौरा या फिर emitter चलान के दौरा जैसे आप करना चाहते हैं उसे select कर लिजेगा मैं यहाँ net banking को select कर रहा हूँ उसके बाद आपको यहाँ पर process for payment पे आपको click करना तो यह payment gateway पे ले जाएगा payment gateway पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखे आपको left side में कई option दिखाए देंगे अब यह payment है आप कैसे करना चाहते हो UPI, credit card, debit card या फिर net banking के दौरा जिससे भी करना चाहते है उसे select हो कर लिजेगा मैं यहाँ पे net banking को select कर रहा हूँ net banking को select करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखे निचे आपके सामने दो option होगे यदि आपके पास ICIC bank की net banking है तो इसे select कर लिजेगा या फिर कोई other bank है जैसे SBI है, HDFC है, PNB है या और कोई भी है तो आपको other bank है वो select कर लेना है इसके बाद आपको यहाँ पे process now पे click कर देना है इसके बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे bank है आपको यहाँ पे दिखाए देंगे जो भी आपका bank है उसे आप select कर लिजेगा अगर यहाँ उपर आपको नहीं दिखाए दे रहा है फिर यहाँ पे देखिए select another bank का option आपको मिल जाएगे तो यहाँ पर आपको total bank है वो दिखाए देंगे जो भी आपका bank है उसे select कर लिजेगा मैं यहाँ पे SBI bank को select करता हूँ पे नाओ पे click करता हूँ अब जैसे अपन पे नाओ पे click करेंगे अब देखिए दोस्तों मान लिजे फिलहाल मैं यहाँ पे payment नहीं कर रहा हूँ हो सकता कि मान लिजे को technical issue आगया और आपका जो payment हो final नहीं हुआ फिर आपको यहाँ पे क्या करना है तो फिर आपको वापस अपनी login ID से login हो कर लेना जैसे मैं वापस यहाँ पे login कर रहा हूँ और login करने के लिए देखिए यहाँ पे आपको वापस अपना जो चलान हो यहाँ पे आपको दिखाए देगा ठीक है और फिर आपको वही process करने हैं जो फिलहाल अपन करके लेकर हैं login ID डालने के बाद यहाँ पे login पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना तो दुबारा अपने फोरम के अंदर login हो जाएंगे और login होने के बाद देखिए वापस payment वाला mode आ जाता है तो उसी process को आपको अपना पेमेंट हो कर देना है इसके बाद दोस्तों मान लीजिए आपने finally payment कर दिया तो आपका फोरम संबिट हो जाएगा फोरम संबिट होने के बाद इसका प्रिंट आउट आपको ले लेना है और आपके पास बहुस्ते के लिए सुरक्सित रखना है यहाँ पर मैं आपको किसी परकार का payment करके नहीं दिखा रहा हूं क्योंकि के ओल एक demo वीडियो था जिसके अंदर मैंने आपको बताया कि फोरम कैसे बरा जाता step by step जानकारी मैंने यहाँ पर आपको बताईए जैसा कि यहाँ पर हमने पहले जो अपना जो payment है वो cancel कर दिया और दुवारा log-in किया तो यहाँ पर आकी यह forum है वापस start हो गया तो इसी तरह से आपका forum है वापस start हो जाएगा जब finally आप payment कर दोगे तो आपका forum है वो भी successfully submit हो जाएगा अगर forum भरते समय कोई दिक्कत आ रही है तो आप comment कर सकते हैं मैं आपकी पूरी help करने के कोशिश करूँगा और यहाँ पर देखे दोस्तो एक option और आरा draft review अब देखे draft review का मतलब है कि जो forum आप भरके ले किया है हो जो कि मैंने भी आपको पहले बताया था वो सारा यहाँ पर detail है आपको यहाँ पर दिखाए देगे और यहाँ पर एक notification है वो भी आपको सबसे last में दिखाए देगा देखे यहाँ पर लिखा है कि आपका forum हो वो संबित हो गया तो दोस्तों इस परकार से अपन pre-DLD या फिर BSTC exam 2021 का online forum भर सकते हैं साइद आप समझ गए होंगे अगर इसके अलाओ यह दिए आपकी कोई query हो तो आप वीडियो के निचे comment कर सकते हैं मैं आपकी help करने के कोशिश करूँगा और आप बताना आज की वीडियो आपको कैसे लेगी अगर वीडियो जानकरी आपको अच्छे लेगी हो तो यह वीडियो को like करना शेर करना और channel पे नए है तो channel को भी जरूर subscribe करना क्योंकि हमारे channel पर आपको इसी प्रकार की जानकारिया समय समय पे हो मिलती रहेगी तो मिलते हैं फ्रेंट्स एक लिए एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत